What's up guys, welcome back to my channel. आज मैं लेकर आया हूं अपनी क्वांट्स की सीरीज की ये तीसरा टॉपिक करा रहा हूं। टोटल 13 टॉपिक्स करने हैं, हम थर्ड टॉपिक पे आ चुके हैं। आज की वीडियो में भी मैं पूरे कॉन्सेप्ट्स और फॉर्मूलाज के साथ ही साथ एमसीक्यू करा के ये चैप्टर आज ही खत्म कर दूंगा। इसके लिए दो सेपरेट वीडियो नहीं बनानी पड़ेगी। जो भी ऐसे चैप्टर हैं जिनमें सेपरेट वीडियोस नहीं बनानी पड़ेगी, मैं उसे एक में ही खत्म करूंगा, ताकि 13 वीडियोस के अंदर अंदर, 13 से 15 वीडियोस के अंदर अंदर, यानी 20 दिन के अंदर अंदर मैं कोशिश करूंगा आपका पूरा क्वांट्स का syllabus खत्म कराऊं। और वापस से हम शुरू करते हैं general test की कौन सी स्टैटिक जी के, करंट अफेयर, रीजनिंग की प्रिपरेशन भी तो करनी है, तो रीजनिंग भी स्टार्ट करेंगे। तो कोशिश करते हैं अगले 15 से 20 दिन में, नहीं मार्च के अंदर अंदर कोशिश करते हैं कि हम अपना क्वांट्स खत्म करें, नहीं तो 10 अप्रैल तक तो खत्म कर ही देंगे। और आपका जामिया का पेपर कब है? मई में है, सीवीटी मई के भी एंड में, जून में होगा, तो टाइम है हमारे पास, हम कर सकते हैं, क्योंकि इसके बाद हमारा ज़्यादा कुछ बचता नहीं है। इंग्लिश तो मैं करा ही रहा हूँ साथ साथ में, दीदी करा ही रही है। प्लेलिस्ट सेक्शन में जाइए सब लोग, प्लेलिस्ट में चेक कीजिए, आपको सारी चीजें मिल जाएंगी। अगर चैनल पर नए हैं तो जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा गाइस, बहुत मेहनत लगती है आपके लिए सब चीजें बनाने में। आप हमें मोटिवेट कीजिए, हम आपको मोटिवेट करते रहेंगे। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी कर ही दीजिएगा। बिना किसी टाइम वेस्ट के चलिए आज के पहले क्वेश्चन पर चलते हैं। पहला क्वेश्चन नहीं, पहले कॉन्सेप्ट सिखाता हूँ। सबसे पहले रुको, मैं एक बार पेन सेलेक्ट कर लूँ यहाँ पे, ये आपका स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले basics की बात कर लेते हैं। रेशियो होता क्या है? रेशियो क्या होता है आपका? जैसे मान लो कोई चीज ऐसे लिखी है 2:1 में लिखी है या 3:2 में लिखी है, तो ये आपका रेशियो के टर्म्स होते हैं। इसको लोग 2:1 फ्रैक्शन के टर्म में भी लिखते हैं, तो उसे आप रेशियो में कन्वर्ट कर सकते हो। तो चलो बेसिक बात है। और ध्यान रखना कि जैसे एक छोटी सी नॉलेज आपको देता हूँ, जैसे अगर मान लो लिखा हुआ है 2/3, 2:3 लिखा हुआ है ना, तो इसमें क्या होता है, जो ये न्यूमरेटर होता है इसको बोलते हैं एंटेसिडेंट, एंटेसिडेंट, इसे बोलते हैं एंटेसिडेंट। जनरल नॉलेज के लिए बता रहा हूं, जान लो, कहीं क्वेश्चन आ गया पेपर में तो आपको गलत ना होना, कम से कम पता होना चाहिए, मैं बता ही रहा हूं। तो इसे बोलते हैं कॉन्सिक्वेंट। बेसिक था, कहीं पूछेगा नहीं एज सच। आ जाते हैं मेन बातों में, प्रोपोर्शंस की। तो मैंने आपको थंबनेल में भी दिखाया कि थर्ड में थर्ड प्रोपोर्शन, फोर्थ प्रोपोर्शन क्या होता है। मान लो लिखा है A is to B is equal to B is to C लिखा है, ये लिखा है ना, मान लो अगर ऐसे लिखा हुआ है कोई रेशियो में, तो इसमें जो C है ना वो आपका थर्ड प्रोपोर्शन होता है। समझ गए भाई बच्चों, क्लियर हो गई बात? सबको बात क्लियरली समझ में आ गई ना? कुछ टफ नहीं है इसमें, ये निकालने का आता है पेपर में। और पेपर में एक क्वेश्चन आपको ऐसा दिख ही जाने वाला है जिसमें आपको बोलेगा कि प्रोपोर्शन निकालो। तो अगर कहीं पे लिखा हुआ है, एक मिनट में इसको हटा दूं, इसको एक मिनट बता दूं, हाँ समझ गए। अगर A is to B लिखा है is equal to B is to C, तो आपका जो C है ना वो थर्ड प्रोपोर्शन है। समझ गए कि वो A और B का थर्ड प्रोपोर्शन है। अब अगर मान लो, इसको मैं लिख देता हूं, ये है थर्ड, ये है आपका थर्ड प्रोपोर्शन। अगला बात करते हैं, अगर लिखा है A is to B is equals to C is to D, तो इसमें जो D है वो आपको आता है फोर्थ प्रोपोर्शन, ये भी निकालना पड़ता है। अब कैसे निकालोगे, जैसे लिखा हुआ है ना यहां पर वैसे ही निकालोगे। आप A by B लिखोगे is Equal to B by C निकालना है तो बी बाय एक्स लिख दोगे, एक्स निकालो। अभी क्वेश्चन आएंगे मैं समझाऊंगा, अभी आप जान लो थर्ड प्रोपोर्शन का मतलब क्या होता है कि हमें निकालना है कि इन दोनों से प्रोपोर्शनेट तरीके से तीसरा क्या मिलेगा, इन दोनों से प्रोपोर्शनल तरीके से चौथा क्या मिलेगा, इन तीनों से प्रोपोर्शनल तरीके में, है ना। तो बेसिकली सेम प्रोपोर्शन में अगर हम आगे बढ़ना चाहें, एक तरह से रीजनिंग की भी तैयारी हो रही है, तो वो होता है थर्ड प्रोपोर्शन। एक क्वेश्चन आता है भैया कि मान लो दो नंबर्स हैं ए एंड बी, वो रेशियो में है, ठीक है, ए टू बी में है, उनका आपको निकालना है मीन प्रोपोर्शन। बोल रहा है मीन प्रोपोर्शन, इसका बेसिक फॉर्मूला होता है रूट ऑफ ए बी, यानी क्या करना है आपको, ए को पहले इंटू करना है बी से, जो वैल्यू आएगी उसको आपने कर देना है रूट में, समझ गए, उसका अंडर रूट निकाल देना। ये बेसिक तीन चीजें आपको पता होनी चाहिए कि third proportion, fourth proportion, mean proportion क्या होता है। और भी कुछ बातें हैं, अगर आपसे कोई पूछ ले कंपाउंडेड रेशियो क्या होता है, है ना। मैं आपको यहां पर एक छोटा सा ब्रैकेट बताता हूं, वैसे कोई इन जनरल नहीं पूछता, बट किसी के पेपर में आ गया तो भैया ने सब बताया, उसको पता होना चाहिए। मान लो आपको रेशियो दिए हुए हैं कि A is to B है ना, और आपको दिया हुआ है कि C is to D है, और आपको दिया हुआ है कि E is to F है, तो आपको ऐसा कंपाउंडेड रेशियो निकालना है। तो कैसे निकालते हैं, A को इंटू करोगे C से, इसके वाले पहले से और इसके वाले पहले से, E is to B D F, ये आपका बन जाएगा कंपाउंडेड। समझ गए? हर किसी के फर्स्ट प्रोपोर्शन को हमने इन फर्स्ट प्रोपोर्शन से इंटू किया, सेकंड को सेकंड से इंटू किया, ये हो गया, क्या हो गया ये कंपाउंडेड रेशियो। बहुत रेयर क्वेश्चन आता है इससे, बट एक अच्छा क्वेश्चन था। और एक बात मैं आपको बताऊंगा, चलो क्वेश्चन के थ्रू ही बताऊंगा बाकी की चीजें, बाकी ज्यादा फॉर्मूला नहीं रटाऊंगा, वैसे बेसिक बात जान लेना कि ये रेशियो का प्रोपोर्शन किसे कहते हैं, third proportion, fourth proportion, mean proportion क्या होता है, ठीक है। खत्म कहानी, ज्यादा ज्यादा नहीं रेशियो का कॉन्सेप्ट याद करेंगे, क्वेश्चन के थ्रू ही सब समझेंगे, ठीक है। चलिए पहला क्वेश्चन, वो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कोई पेपर ऐसा बना नहीं आज तक जिसमें ये क्वेश्चन ना आए। बच्चों को इसका तरीका नहीं पता होता, सब गलत करके आते हैं, 100% गलत होता है। ये क्या दिया है कि A is to B है 2:3 और B is to C है 5:7। अब पूछ रहा है कि A is to B is to C निकालो। बहुत आसान तरीका होता है, जिसको पता है उसके लिए बहुत मक्खन क्वेश्चन है। करना क्या होता है देखो, इसके लिए पहले आपको क्या करना है, A को इंटू करना है B से, तो 2 5 जा 10 आ गया, पहला मिल गया हमें, खत्म, ए मिल गया। अब जो ऊपर वाले का B है उसको B से ही इंटू करना है और फिर उसको C से इंटू करना है। तो पहले 3 को 5 से करो, क्या आएगा 15, और 3 को 7 से करो, क्या आएगा 21, खत्म। यही बस करना होता है। अगर आपको A is to B दिया हुआ है, B is to C दिया हुआ है, तो A is to B is to C निकालना बहुत आसान है। पहले आप A को दूसरे वाले के B से इंटू करोगे, फिर पहले वाले के B को दोनों के BC से इंटू कर दोगे। बहुत सिंपल तरीका है, मैं समझा दूं, यहाँ पे साइड में दोबारा लिख देता हूं। अगर आपको दिया हुआ है A is to B और आपको दिया हुआ है B is to C और आपको A is to B is to C निकालना है, पहले आप क्या करोगे, A को इंटू करोगे B से, फिर बी को ही बी से और बी को सी से। बस आपके ये इसको 1 2 तीनों आंसर आपको मिल जाएंगे, तीनों को इस टू में लिख देना, वही आपका आंसर होगा। तो 10:15:21, क्या यही आंसर है? जी हाँ यही आंसर है। चलते हैं आगे। ये क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट है, लगभग अच्छे पेपर जो बनते हैं थोड़ा सा टाइम जिनमें हो उनमें ये क्वेश्चन आ जाते हैं, और ये भी आता ही है, सबको पता होगा, ये तो एनसीईआरटी बुक का क्वेश्चन है। लिखा है एक बैग में 1 रुपी का एक 1 रुपी के कॉइन्स हैं, 50 पैसे की कॉइन्स हैं और 25 पैसे की कॉइन्स हैं, ठीक है। और वो कितने कॉइन्स है उसका रेशियो दिया हुआ है कि वो 5:6:8 के उसमें। तो पहले तो ऐसे कन्वर्ट कर लो, 1 रुपए को क्या बोलते हैं, 100 पैसा बोलते हैं, सबको पैसे में कर लो, 50 पैसा और ये 25 पैसा। अब मुझे बस एक बात बताओ गाइस, अच्छा ये देखो ये रेशियो में है, तो रेशियो को नंबर कैसे बनाते हैं हम, हर किसी को एक्स से इंटू करते हैं, तो ये 5x, 6x और 8x हो जाएगा, समझ गए। मतलब कितने नंबर ऑफ कॉइन है हमारे पास, 1 रुपए के 5x coin है, 50 पैसे के 6x coin है और 25 पैसे के 8x coin है। समझ गए ये चीजें सबको पता है कि जब भी रेशियो ऐसे गिवन हो तो उसे नंबर में कैसे कन्वर्ट करते हैं, एक्स से इंटू कर लेते हैं, मान लेते हैं कि इतना ही रहा होगा, है ना। ये बेसिक था, और जिसको नहीं पता वो याद कर लेना कि जब भी रेशियो गिवन हो और एग्जैक्ट नंबर ना पता हो तो उसे एक्स से इंटू करना। अब मुझे एक बात सबको जवाब दो, मैं आपको बोलता हूँ भैया मेरे पास 10 रुपए के 3 कॉइन है और पूछूं भैया मेरे पास कितने रुपए हुए, तो क्या करोगे, इसको इनसे इंटू करोगे, बोलोगे भैया आपके पास 30 रुपए हैं। ये बात सबको समझ में आई कि जितना रुपए का वैल्यू है और जितने नंबर ऑफ कॉइन है उसको इंटू करते हैं। तो यहां पर भी सेम बात है ना, ये रुपए की वैल्यू है और ये दिए है नंबर ऑफ कॉइन। अगर मैं उनसे पूछूं मुझे टोटल पैसा बताओ तो क्या करोगे, इन सबको इनसे मल्टीप्लाई करोगे, करोगे ना, तो क्या आएगा, ये 500x रुपए हो गए, ये 300x रुपए हो गए, और ये क्या हो गया, ये आपका 25 इंटू 4 200x हो जाएगा, 200x रुपए हो गए। 5 6 30 और 25 इंटू 8 करते हो अगर आप तो 100x नहीं 200, ठीक है सही है, चलो अब तक तो सही लग रहा है। तो ये हमें टोटल मनी मिल गई। क्वेश्चन में आगे क्या दिया हुआ है कि टोटल अमाउंट ऑफ रुपीज 420 रुपए है, है ना, और बताना नंबर ऑफ 50 पैसे कॉइन कितने हैं। चलो देखते हैं टोटल मनी कैसे निकालोगे, तीनों पैसों को जोड़ दो, 500x plus 300x plus 200x, clear बात है ये, is equal to क्या होगा 420 रुपए। अब ये रुपए हैं, 420 रुपए हैं, हमें चाहिए पैसे, तो पैसे के लिए क्या करते हैं, 100 से इंटू कर देते हैं तो 2 जीरो बढ़ जाएगा, खत्म कहानी, सब समझ गए। प्लस करो इनको, ये आएगा 1000x is equal to 42,000, x की वैल्यू क्या आएगी 42, सॉरी पैसे नहीं है, x की वैल्यू आएगी 42, मतलब x की वैल्यू क्या है 42 है। अब देखो क्या पूछा है कि बताओ भैया जो आपका 50 रुपी के जो 50 पैसे के जो कॉइन है कितने हैं, 50 पैसे वाला कहाँ है, ये है, नंबर ऑफ कॉइन क्या है, ये है 6x, तो आप 6 को इंटू कर दो किससे, 42 से, आपका आंसर आ जाएगा 252। खत्म करके दिखा देता हूँ भैया, लो पिछले बच्चे बोल रहे थे आप सॉल्व नहीं करते हैं, समझ में आया सबको? पहले हमने क्या किया, हमें नंबर ऑफ कॉइन दिया था, हमको कितना पैसा का वैल्यू है वो दिया था, हमने टोटल कॉस्ट निकाला, टोटल मनी निकाला कि 1 रुपए का कितना हमारे पास टोटल मनी है। टोटल मनी तीनों का निकाला और तीनों को जोड़ दिया, और गिवन था कि टोटल मनी जो हमारे पास है वो 420 रुपए है, तो उसको भी पहले पैसे में कन्वर्ट किया तो एक्स की वैल्यू मिल गई, फिर हमने 50 वाले से इंटू करके निकाल दिया, खत्म। सिंपल था क्वेश्चन। आगे बढ़ते हैं, टाइम वेस्ट नहीं करेंगे ज्यादा। ये वो क्वेश्चन है मैं पहले करा चुका हूँ, मिक्स क्वेश्चन की सीरीज में करा चुका हूँ, अब तक वो क्वेश्चन थे। अब यहाँ से धीरे धीरे आगे करके क्वेश्चन बढ़ेंगे। ये क्वेश्चन भी देखो क्या लिखा है, बहुत ईजी क्वेश्चन है, फटाफट से निपटाओ इसको। क्या दिया है कि A is to B की वैल्यू है 6:7 है ना, और B is to C की वैल्यू है 8:9। पूछ रहा है कि भैया A is to C बताओ, यानी A का C के साथ क्या रिलेशन है बताओ। बताएंगे, पर पहले A is to B to C तो निकाल लें। तो मैंने क्या बताया था भैया क्या तरीका होता है, A is to B is to C कैसे निकलता है, A को B से करो यानी 6 को करो 8 से, 8 6 जा 48 is to, अब B को B से करो यानी 7 को करो 8 से, 8 5 48, 6 40, 8 7 56, ऐसा कुछ होता है ना। चलो अब इसको इससे करो यानी B को C से, 7 9 जा 63। निकालना क्या है, A is to C, तो A is to C की वैल्यू क्या आई 48/63 से काटा जा सकता है अभी, ये 3 से कट रहा है, 3 1 जा 3, 3 6 जा 18, 3 2 जा 6, 3 1 जा 3, 16:21, ये आ रही है वैल्यू। समझ गए, कुछ मुश्किल नहीं था। A is to B is to C निकाला, फिर A is to C निकाल दिया, सीधे सीधे लिख दिया, कुछ मेहनत नहीं होती, सेम क्वेश्चन है, बस ट्रिक थोड़ी सी लगा, ट्रिकी बना दिया देखने में। अब पूछ रहा है मीन प्रपोर्शन, सब बच्चों ने अभी जस्ट सिखाया मीन प्रपोर्शन कैसे निकालते हैं, बच्चों को दिखाया हूं फिर से। ए की वैल्यू है 3, बी की वैल्यू है 75, पूछ रहा है क्या मीन प्रपोर्शन। क्या फॉर्मूला होता है, root A B, A into B क्या होगा 3 into 75 that is 225। इसका निकालो रूट, 15 का स्क्वायर होता है ये, मतलब 15, आंसर 15 है, खत्म की क्वेश्चन। सिंपल ऐसा ही बेसिक क्वेश्चन आएगा, लेकिन एक आएगा क्योंकि मीन प्रपोर्शन निकालने का लोगों को पता नहीं होता। अब लोग क्या करते हैं इसमें, ज्यादातर बच्चे क्या गलती कराते हैं, बच्चे इस आंसर को ना तुक्के मारने के लिए 25 मार देंगे। क्यों? क्योंकि भैया 25 को 3 से इंटू करेंगे तो 75 आएगा, मतलब इसके बीच में 25 ही रहा होगा। नहीं, this is not the way, this is not the way. Mean proportion क्या होता है, A is to B जिस रेशियो में है उसी रेशियो में C is to B is to C भी होना चाहिए। तो ये निकालने का तरीका होता है मीन प्रपोर्शन। इसे खैर छोड़ो, कंफ्यूज मत करो। तो हाँ, कैसे निकालते हैं, रूट ए बी से निकालते हैं, याद रखना formula, mean proportion root A B से। आ जाते हैं फोर्थ प्रपोर्शन। अभी बच्चों को सिखाया था मैंने कि अगर कोई प्रपोर्शन ऐसे दिया हुआ है A is to B is equals to C is to D, तो डी वाले को क्या बोलेंगे, फोर्थ प्रपोर्शन कहते हैं। अब क्या दिया हुआ है, ए है 4 is to B है 5 is equal to C है 12, निकालना है डी, यही निकालना है तो लिखो 4/5 is equals to 12/d। तो यहां पे आ जाओ, डी को ऊपर ले आओ, मैं इस तरफ से डी को उस तरफ ले गया और इन सबको इस तरफ ले आऊं, तो ये नीचे और ये ऊपर चला जाएगा, है ना। तो ये क्या हो जाएगा, 12 into 5 by 4, 4 1 जा 4, 4 3 12, 3 5 जा 15, 15 आ रहा है डी का वैल्यू, यानी प्रपोर्शन में जो चौथा वैल्यू होगा वो 15 होगा। खत्म क्वेश्चन। फोर्थ प्रपोर्शन निकालना सीख गए, A is to B is equal to C is to D करके निकालना होता है। अब आ जाते हैं अगले क्वेश्चन पे।
लिखा है two numbers are in the ratio 5:8, है ना। अब देखो कभी मैंने बताया ऐसे क्वेश्चन आए जब आपको ना वैल्यूज निकालनी हो तो क्या मान लेते हैं, तो नंबर का ratio 5:8 था, मान लो वो नंबर क्या थे 5x upon 8x, ये था वो नंबर, ठीक है। If 12 added to each, दोनों में 12 जोड़ दिया गया, they become 3:4, they become 3:4। सबको समझ में आया मैंने क्वेश्चन कैसे बनाई? दो नंबर पहले किस रेशियो में था 5/8 में, तो मैंने उसको 5x upon 8x कर लिया। फिर 12 भी एडेड टू ईच, दोनों में 12 जोड़ दिया, they become in the ratio of 3:4, तो 3x और 4x का रेशियो उनका बन गया। ये बात सबको समझ में आई? आ जाते हैं अगले पे, सॉल्व कैसे करना है, फटाफट से क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो। तो ये इधर ऊपर आएगा तो क्या हो जाएगा 4x into 5x plus 12, ये क्या हो जाएगा 3x into 8x plus 12, फटाफट से इंटू करो 20x square plus 4 12 जा 48x is equal to 8 3 24x square plus 3 12 जा 36x। सब कुछ को इस तरफ ले आओ तो इधर हो जाएगा 0, इसकी वैल्यू क्या होगी 24 में से 20 गया x square, ये इधर आएगा तो माइनस का हो जाएगा ना। अब ये भी इधर आएगा तो माइनस हो जाएगा, लेकिन ये बड़ा है तो वैल्यू माइनस की हो जाएगी, माइनस का 12x। इसको एक काम करो उस तरफ भेज दो तो क्या हो जाएगा x square is equals to क्या हो जाएगा प्लस का 12x हो जाएगा, ये उधर जाएगा तो, है ना। अब एक स्क्वायर से एक एक्स कट गया, कहानी खत्म, तो x की वैल्यू क्या आई 12 आ गई। सिंपल था कि नहीं था मुझे बताओ बच्चों, सिंपल था कि नहीं था? अच्छा एक मिनट एक मिनट एक मिनट, ये 4x नहीं होगा, ये रुक जाओ, ये गलत हो गया। क्यों? क्योंकि 24 में से 20 जाएगा तो आंसर 4x आएगा ना, 4x square. ये यहाँ पे गलत हो गया, इस लाइन को छोड़ो, यहाँ पे छोड़ दो आप। एक मिनट में इसे इरेज कर देता हूँ, थोड़ा सा जल्दबाजी में मिस्टेक हो गया, कोई बात नहीं, आप लोग मत करिएगा जो मैंने कर दिया है। इसको हटाओ यहाँ से, ये इसको पेन लेके चेंज कर देता हूँ मैं, एक मिनट, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा 24x square, sorry 4x square minus 12x is equal to 0 हो जाएगा। अब दोनों में से क्या करो, पहले x common ले लो, या चाहो तो चलो इसको उधर भेज दो, तो क्या हो जाएगा 4x square is equal to 12x हो जाएगा। इस x से इसका एक x cut जाएगा, है ना, तो x is equal to क्या हो जाएगा 12/3 यानी 4। तो x की वैल्यू क्या आई 4 आई। अब पूछा क्या है क्वेश्चन में, the product of two number. अब पहले दोनों नंबर निकालने पड़ेंगे, दोनों नंबर थे क्या पहले, 5x और 8x थे ना दोनों नंबर, हमने रेशियो पहले लिख लिया था। तो 5 4 जा 20 और 8 4 जा 32, 20 इंटू 32 क्या होता है, एक मिनट, 5x और 8x थे ना, तो 5 4 20 8 4 32, कुछ तो गलत कर रहे हैं हम, क्योंकि 32 इंटू 20 जब हम करेंगे तो आंसर जो है 160 आ जाएगा ना। एक मिनट एक मिनट, यहाँ फिर गलती कर दी भैया, 4 यहाँ नीचे जाएगा तो 12/4 हो जाएगा, तो वैल्यू 3 आएगी x की। सॉल्व करने में दो बार गलती हो गई, कोई बात नहीं, हाँ, इंसान है हम भी, गलती हो जाती है। तो x की वैल्यू 3 आ रही है, 3 है ना, तो ये 5 इंटू 3 क्या हो जाएगा 15, और 8 3 जा 24, तो 24 इंटू 15 जब आप करोगे तो आपकी वैल्यू आनी है 360।
देखना आप लोग कहीं ये भी तो गलत नहीं, हाँ सही है, 360 शायद सही होगा, सही। चलो तो समझ में आया करना क्या है, बेसिकली कुछ नहीं, आपको ये तो चलो मुझसे सॉल्विंग में गलती हो गई, आप तो सॉल्विंग में गलती नहीं करोगे। तो क्या करना है, पहले आपको इक्वेशन बनानी है, इक्वेशन को सॉल्व करना है, एक्स की वैल्यू मिल जाएगी। प्लॉट कहाँ करोगे, पुराने वाले में करना, because actually में नंबर्स की वैल्यू ये है, ये है आपके नंबर्स की वैल्यू, तो इसमें प्लॉट करना, आपका आंसर आ जाएगा 15 और 24, तो 15 इंटू 24 करोगे 360 आ जाएगा, सही है। चलो कोई बात नहीं। Next question, A is to B दिया हुआ है, बी is to सी दिया हुआ है, सी is to D दिया हुआ है। पूछ रहा है कि the ratio between A and D is, कुछ नहीं करना है, दिखाओ बताता हूँ कहाँ है पेन, ये रहा। ए is to be क्या है 2:3, बी is to सी क्या है 4:5, सी is to D क्या है 5:8। तो हाँ देखो करना क्या होता है, इसको निकालने के लिए सिंपल आपको करना क्या है, ए बाय बी इंटू कर दो किससे, बी बाय सी से, इंटू कर दो किससे, सी बाय डी से। क्यों? क्योंकि इससे सी से सी कट जाएगा, बी से बी कट जाएगा, आपको ए बाय डी मिल जाएगा। Because इतने बड़े रेशियो को कन्वर्ट करने का डायरेक्ट तरीका होता नहीं है। तो चलो करते हैं। ए बाय बी क्या है, 2/3 है, इंटू कर लो। बी बाय सी क्या है, 4/5 है, इंटू कर लो। और सी बाय डी क्या है, 5/8 है, कर लिया इंटू। इसकी 5 से 5 कट गया, 4 1 जा 4, 4 2 जा 8, 2 1 जा 2, 2 1 जा 2, तो वैल्यू क्या आई 1:3। समझ गए? अब जैसे यहां पर बी से बी काटा, यहां पे इससे इसको मत काट देना, ये दोनों सिमिलर नहीं है। मैं बता रहा हूं कि हमें ये एक्सप्रेशन को सॉल्व करने से क्या मिला, ए बाय डी मिला। अब वही चीज हम जब इधर सॉल्व करेंगे तो हमें भी वही मिलेगा, मतलब ए बाय डी की वैल्यू क्या आई 1/3, that is 1:3। समझ गए? हमने इसमें वो पहला वाला तरीका क्यों नहीं लगाया कि वो कहाँ लगता है, वो सिर्फ इस तक वैल्यूएबल है, A is to B is to C तक। चौथा प्रोपोर्शन जब जुड़ जाए और वो अलग से दिया हो तो उसको आप ऐसे नहीं निकाल सकते। उसका सबसे आसान तरीका मैंने आपको सिखा दिया, तीनों को इंटू कर दो तो ए और डी ही खाली बचेगा, बी बी से सी सी से कट जाएगा, तो वैल्यू 1/3 आई, सही है जी हाँ। आगे चलते हैं, सिंपल क्वेश्चन, थर्ड प्रोपोर्शन निकालना है, अभी सिखाया था। अच्छा ये वाला चलो नहीं सिखाया हुआ, थर्ड प्रोपोर्शन सिखा देता हूँ। क्या दिया था कि A is to B is equal to क्या होता है, बी is to सी, मतलब 5:10 is equal to क्या होगा, 10:c। समझ गए? तो इसे लिख दो 5/10 is equals to 10/c। तो c की वैल्यू क्या आई, उसको ऊपर भेजो, उसको इधर ले आओ, 10 into 10 by 5, 5 1 जा 5, 5 2 जा 10, 20। खत्म हो गई कहानी, कुछ नहीं, बेसिक सॉल्व किया मैंने इसको क्रॉस मल्टीप्लाई किया, इसको वहां ले गया, इसको वहां ले गया, इसको वापस से नीचे ले आया, 5 को ले आया, मतलब वही बेसिक सॉल्विंग करिए, 20 आंसर आ गया। समझ गया थर्ड प्रोपोर्शन कैसे निकालते हैं? थर्ड में क्या लिखते हैं, A is to B is equal to B is to C, और 4 निकालना हो तो A is to B is equal to C is to D। सब लोग समझ रहे हैं इस बात को?
नेक्स्ट क्वेश्चन, थर्ड प्रोपोर्शन निकालना है, बहुत आसान क्वेश्चन है, सेम वही बात है। क्या दिया हुआ है, 9:12 is equals to 12:x, वही यही होता है ना, A is to B is equal to B is to C, C को मैंने x ले लिया, तो क्या हो जाएगा 9/12 is equal to 12/x, तो x की वैल्यू क्या हो जाएगी 12 into 12 by 9, 3 3 9, 3 4 12, 3 1 3, 3 4 12, 4 4 16। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेना, हाँ the fourth proportion, ये भी आसान क्वेश्चन है। अभी क्वेश्चन इजी चल रहे हैं, आखिर में क्वेश्चन एकदम हिला देने वाले आने वाले, टेंशन मत लो। तो फोर्थ प्रोपोर्शन कैसे निकालते हैं, A is to B is equal to क्या, C is to D, मतलब 3:4 is equal to क्या, 15:d, यही होता है। तो 3/4 is equal to क्या हो जाएगा, 15/d, तो d की वैल्यू क्या आएगी, 15 इंटू 4/3, 3 1 जा 3, 3 4 जा 3 5 जा 15, है ना, तो 5 चौके 20, खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहां से क्वेश्चन थोड़े से ठीक होते हैं, थोड़े से ठीक। आखिर के क्वेश्चन, जो क्वेश्चन एंड में आने, वो थोड़ा सा आपको लगेगा कि हाँ भैया ये थोड़े से टफ है, बाकी तो सब कोई मुश्किल नहीं है, रेशियो चैप्टर उतना मुश्किल नहीं है। क्या लिखा है इस क्वेश्चन को मैं आपको बताने का तरीका बताऊंगा कैसे, कोई फॉर्मूला नहीं है। What must be added to each term of the ratio 7:13 so that the ratio becomes 2:3। अब आप इसको माइनस करो, इसको x लो, इसका कुछ भी करो, आपको वो एग्जैक्ट वैल्यू निकालने में आएगी मुश्किल। इसको कर लेते हैं ऑप्शन के थ्रू सॉल्व। क्या बोला है, क्या चीज ऐड करनी चाहिए तो टू ईच the term, यानी इसमें भी और इसमें भी, यही कह रहा है ना। तो एक काम कर लेते हैं, इसमें ऐड करो जरा, 7 में प्लस 1 करो 8, 14 प्लस 1 करो, 13 प्लस 1 करो 14, 8/14 की वैल्यू क्या होती है, 2 4 जा 2 7 जा, ये तो नहीं आया। तुम 2 डाल के देख लो, 7 प्लस 2 क्या होता है 9, 13 प्लस 2 क्या होता है 15, 3 3 जा 3 5 जा नहीं आया। तुम जरा 5 डाल के देखो, 5, तो 7 प्लस 5 क्या होता है 12, 13 प्लस 5 क्या होता है 18, 6 टोटल 6 3 18। एक हिट एंड ट्रायल का मेथड चल गया, 5 आंसर आ गया। मैं वही कह रहा था कि एक बेसिक ये तुक्का भी आप लगा सकते हो, क्योंकि इसको फॉर्मूले के थ्रू करने जाओगे तो बड़ा टाइम वेस्ट होगा। तो मैंने बेसिक आपको सिखाया कि ऑप्शंस के थ्रू ही सॉल्व कर लो, कि कोई चीज अगर मान लो इस रेशियो में है ना, तो हम उसको ऐसे कर सकते हैं। तुम इसको ऐसे भी कर सकते थे, 7x by 13x मान लेते, प्लस करते उसमें कुछ 1 1 करके या 2 2 करके, तो बड़ा ड्रामा होता। ये मैंने आपको तुम्हें एक बेसिक तरीके से सिखा दिया, इसे ट्राई करना, और क्वेश्चन इस तरीके से ना बने तो बताना, मैं इसका प्रॉपर जो मेथड होता है, प्रॉपर मेथड, वो भी सिखा दूंगा, उससे भी कर सकते हैं, वो मुश्किल क्वेश्चन नहीं। बट ये देखो हिट एंड ट्रायल मेथड से हो रहा है ना, तो आसान है, क्योंकि नंबर नीचे छोटे छोटे हैं, 1 2 3 4 ऐड करने में कितना ही टाइम लगेगा, 7 प्लस 1 13 प्लस 1 करने में, 7 प्लस 5 13 प्लस, टाइम नहीं लगेगा। इसलिए मैंने आसान तरीका सिखा दिया कि भाई पेपर में समय बचाना जरूरी है। हर चीज की ट्रिक बच्चों को याद नहीं रहती, मुझे पता है, हर चीज का ट्रिक फॉर्मुला नहीं याद रहता है ना, ऐसे भी कर सकते हो। ये क्वेश्चन अच्छा है, अच्छा क्या है मतलब मुश्किल नहीं है, बस सॉल्व करने का तरीका सिखाना पड़ता है। क्या दिया है, a is equals to 1/3 into b, है ना, and b is equals to 1/2 into c। तो इसे इस b को यहां ले आओ, क्या हो जाएगा, a by b की वैल्यू क्या हो जाएगी, 1/3 हो जाएगी।
एंड b by c की वैल्यू क्या हो जाएगी, 1/2 हो जाएगी। तो आपके a is to B आपको मिल गया 1:3 और आपका b is to C आपको मिल गया 1:2। आपको a is to B मिल गया, आपको b is to C मिल गया। अब आप सबको मैंने a is to B is to C निकालना सिखाया है कि नहीं सिखाया है? मुझे इसकी वैल्यू निकाल के बंदे कमेंट में बताएंगे कि भैया निकालते वक्त दिक्कत हो रही थी कि नहीं हो रही थी। आंसर इसका ये है, सबको ये लेके आना है, निकाल के देखो क्या भैया 1/3 और 1:2 से क्या आंसर आ रहा है कि नहीं, करके बताना। चलो आगे चलते हैं। क्या दिया हुआ है, इधर आ जाओ, यहाँ लिखा हुआ है 2a is equals to 3b, ये दिया हुआ है। तो पहले तो मैं आगे का बोलूंगा ही नहीं, वैसे तो आगे लिखा हुआ है is equal to 4c। पहले मैं इन दोनों को सॉल्व करता हूँ। तो b को यहाँ ले आओ, 2 को यहाँ ले जाओ, क्या हो जाएगा, a by b is equal to 3/2 हो जाएगा, ये मिल गया। और अब इन दो को देखो, पीछे वाले को क्या दिया है, 3b is equal to क्या दिया, 4c दिया है, तो b by c is equal to क्या हो जाएगा, 4/3। सबको समझ में आई ये बात? हमें a is to B मिल गया, हमें b is to C मिल गया, हमें a is to B is to C निकालना आता है ना सबको, वही सेम फॉर्मूला अप्लाई करके मुझे आंसर लाके दिखा देना। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। यहां से क्वेश्चन थोड़ी सी रफ्तार पकड़ेंगे, तेज निकलेंगे। The ratio of A's age to B's age is equal to 4/3। A will be 36 years old. देखो ए is to be यानी ए की उम्र और बी की उम्र का जो रेशियो वो ये है 4x upon 3x है, ये है, ये सब मानते हैं, ये रेशियो दिया हुआ है। क्या लिखा है कि ए जो है ना आज से 6 साल बाद 36 साल का हो जाएगा। तो सीधी बात है उसकी आज उम्र क्या है, 30 साल है। समझ गए ये बात? इसको कोई फॉर्मूले से करने मत जाना, सीधा अपने अकल लगाओ ना यार। कोई चीज आज से 6 साल बाद 36 की होगी तो अभी तो 30 की होगी ना। इसका मतलब क्या है, ए की उम्र अभी क्या है, 30 साल है। ए का रेशियो क्या है, 4x है, 4x की वैल्यू क्या है, 30 है, तो x की वैल्यू क्या होगी, 30/4। इसे मैं लिख सकता हूँ 15/2, है ना, मिल गया। अब मुझे निकालना क्या है, बी की प्रेजेंट एज निकालनी है, वो क्या है, 3x है। x की जगह 15/2 डाल दो, 3 into 15/2, 45/2, that is 22.5। मुश्किल लगा कुछ, मुश्किल लगा कुछ नहीं, हमने रेशियो को पहले x में ले लिया, जैसे हम लेते हैं, हमें हमेशा से रेशियो को x ले रहता है। बाकी हमें a की प्रेजेंट एज दी हुई थी यार, छुपा के दी थी पर दी हुई थी, उसका यूज करके हमने x की वैल्यू निकाल ली, खत्म कहानी। आगे बढ़ते हैं। 15 litres of a mixture contain 20% water and the rest is milk, है ना। अब देखो सबसे पहले चीज क्वेश्चन पूरा पढ़ लेते हैं पहले। If 3 litre of water be mixed in it, the percentage of milk in the new mixture will be, ठीक है कोई बात नहीं, निकाल लेंगे। मुझे बात बताओ, 15 लीटर का मिक्सचर है, उसका 20% वाटर है, पहले निकालो 20% होता कितना है, यानी उस 15 लीटर में से 3 लीटर जो है वो वाटर है, वो पानी है, और 12 लीटर जो है वो मिल्क होगा। ये मिक्सचर था, ठीक है। अब इनने क्या बोला, इस मिक्सचर में 3 लीटर पानी और जोड़ दिया गया, मतलब मिक्सचर में 15 लीटर के मिक्सचर में 3 लीटर पानी जोड़ा गया, तो मिक्सचर हो गया 18 लीटर का। और पानी पहले कितने लीटर था, पानी 3 लीटर था, तो पानी हो गया 6 लीटर। ये बात समझ में आई? तो 18 लीटर में से 6 लीटर तो पानी है, तो दूध कितना हुआ, 12 लीटर। ये बात सबको समझ में आई? समझ में आई ना? 6 लीटर प्लस 12 लीटर 18 लीटर होता है, और 6 पानी है तो दूध कितना हुआ, 12। सबको समझ में आया? अब पूछा है परसेंटेज बताओ दूध की, तो 12 लीटर है 18 लीटर में से, इंटू कर दो 100 से, लीटर से लीटर गया, 5 2 जा 3 जा 200/3, ये आपका आ जाएगा 66.66%। सिंपल था क्वेश्चन, मतलब इसको करने के और 36,000 तरीके हैं, एक दो भी नहीं कहूंगा बच्चों, इसे करने के बहुत तरीके हैं, मतलब लोग इसको करने के तुम्हें तरीके बड़े से बड़े भी बताएंगे। मैंने आपको सबसे आसान बताया जिसमें कोई फॉर्मूला नहीं रटना पड़े। मेरा मोटिव आपको तरह तरह की ट्रिक और फॉर्मूला देना नहीं है, मेरा मोटिव क्या है, आपको आसान तरीका मिल जाए। मेरे बच्चों को इशू पेपर में ना आया, ट्रिक भूल जाते हैं। तो हमने पहले क्या किया, हमारा 15 लीटर जो गिवन था उसका 20% वाटर था, तो हमने निकाल लिया भैया 20% क्या होता है, वो होता है 3 लीटर, यानी पहले 3 लीटर पानी था। अब नए मिक्सचर में क्या हो गया, 3 लीटर और जोड़ दिया गया, तो टोटल 18 लीटर का मिक्सचर हो गया, उसमें 6 लीटर पानी हो गया, तो मिल्क कितना हुआ, 12 लीटर। अब निकाल लो कि 18 लीटर में से 12 लीटर की क्या परसेंटेज है, यही तो क्वेश्चन ने पूछा है। Simple. The number to be added to each of the numbers to make the number in proportion is, ये भी सेम क्वेश्चन है। देखो मैं आपको बताता हूँ, इसमें भी हिट एंड ट्रायल ही करना, ज्यादा अपनी मेहनत लगाने मत जाना। एक मिनट एक मिनट एक मिनट, ठीक है। क्या दिया है, the number to be added to each of the numbers 7, 16, 43, 70, इनको प्रपोर्शन में लाने के लिए क्या इनमें ऐड करना चाहिए? हिट एंड ट्रायल कर लो यार फिर से, 7 में से सब में 2 जोड़ दो तो क्या बनेगा, 9, 18 और 45, 81। ये तो चलो बन गया 2:3, ये तो बन गया, सॉरी 1:2 बन गया ना, 1:2, 9 1 9 2, ये तो बन गया। लेकिन ये क्या बना, 9 5 45, 9 9 5 9, नहीं बना बराबर। अब इसमें एक काम करो, 5 जोड़ के देखो, है ना, 5 जोड़ के देखते हैं तो क्या बनेगा, 7 प्लस 5 12 is to 16 plus 5 21, 12/21 हो गया, सबको पता चला, is equal to, यहां क्या करेंगे, 43 प्लस 5 49, 49, 79 प्लस 5 84, ये बन गया। करके देखते हैं सॉल्व, 12/21, इसे लिख सकता हूँ 3 4 12 3 7 21, 4/7, ठीक है। यहाँ देखो 48 है ना, 5 प्लस करने 48 होता है, 48/84, 12 4 जा 48, 12 7 जा 84, तो 4/7 is to 4/7 हो गया, सॉरी is equal to, प्रपोर्शन मिल गए। प्रपोर्शन ऐसे ही मिलाए जाते हैं कि इन दोनों का प्रपोर्शन इन दोनों के प्रपोर्शन से बराबर होना चाहिए। इसको सॉल्व करने जाते तो लंबा होता, हिट एंड ट्रायल कर लिया। क्यों कर लिया? क्योंकि छोटे छोटे नंबर है, फटाफट से ऐड करके हम चेक कर लेंगे। मुश्किल से 1 मिनट भी नहीं लगा है मुझे करने में। और ये तो मेरे को तरीका आपको समझाना भी था। जब आप खुद करते हैं आप तो खटाखट करते हैं ना ट्राई चेक करने में, और 4 ही तो ऑप्शन होते हैं, और आप एक दो ऐसे मत ट्राई करना, 1 2 3 4, 1 उठाना फिर 4 उठाना फिर 3 उठाना, ऐसे करना, ठीक है। कोई भी आप उठाना, आपका एक ना एक वैल्यू आराम से चाहिए, 1 मिनट नहीं लगता इस क्वेश्चन को पूरा करने में, ठीक है। आपकी वैल्यू 5 ही आनी चाहिए। Next question, 3 worker divided ₹624 among themselves in the ratio 1/2 is 2, 1/3 is 2, 1/4। अब ये सबका सेपरेट रेशियो दिया हुआ है, है ना, पर रेशियो ऐसे नहीं काम करता, वो तो सबका आपस के रिलेशन में दिया होता है, तो हम इसे आपस रिलेशन बना देते हैं। एलसीएम ले लो, इन तीनों का एलसीएम क्या आएगा? 12 आएगा, 2 3 हाँ 12 आएगा, ठीक है। तो 2 6 जा 12 होता है इस 2, 3 4 जा 12 होता है इस 2, 4 3 जा 12 होता है। इनका रेशियो क्या बनेगा? 6:4:3। ये गायब हो जाता है, रेशियो जब मिल जाता है ना हमें तो नीचे वाला गायब हो जाता है। सबको तरीका बता देता हूँ। अब हमने इन हमसे पूछा गया कि थर्ड वर्कर का शेयर क्या है। थर्ड वर्कर का शेयर है 3। किसने कितने में से 3? 6 + 4 10 + 3 13, यानी अगर टोटल 13 हिस्से किए जाए तो उसमें से 3 हिस्से कौन ले जाएगा? ये वाला बंदा ले जाएगा। तो कर लेते हैं 13 हिस्से। टोटल मनी क्या है? 624। इसको देना है तीसरे वर्कर को, 13 हिस्से करो और उसके 3 हिस्से इसको दे दो, खत्म। आप इसको सॉल्व करोगे आपका आंसर आएगा 144 आएगा ना, यस सही है। समझ गए सब लोग? इसे काटोगे तो 144 आ जाएगा। अब सबको समझ में आया ना ये वाला कॉन्सेप्ट कि भैया ये इंटू करने के बाद ये क्यों गायब होगा? क्यों? क्योंकि रेशियो जो होता है ना वो ऐसे ही निकालना होता है, सबका जो डिनोमिनेटर वो पहले सेम करना पड़ता है, तभी आपका रेशियो निकल के आता है। समझ गए? हमने सेम किया, अब जो नया रेशियो आया, अब इसमें से हिस्से कैसे निकलते हैं? जिसका जो हिस्सा है ऊपर वो लिखो, और जो टोटल हिस्सा है, टोटल हिस्सा क्या है? 6 + 4 + 10 + 3 13। टोटल में से उसका 3 हिस्सा है। इसका क्या हिस्सा है पहले वाले का? 13 में से 6 हिस्सा वो ले जाएगा, मतलब अगर टोटल 13 हिस्से किए जाए तो 6 हिस्से भाई साहब ले जाएंगे। वही हमने किया, 13 में से 3 हिस्से इसको दे दिए। कैसे निकालते हैं? इंटू कर दो 3/13 से, खत्म। जिन लोगों को अकाउंट्स पढ़ी है जिन लोगों ने, उनके लिए तो मक्खन क्वेश्चन था, पूरा अकाउंट्स में ये सिखाते हैं, बट जो लोग आर्ट्स और साइंस वाले वो भी समझ सकते हैं कि कैसे हिस्सा निकाला जाता है। बाकी इस क्वेश्चन को एक दो बार देखने ना याद ही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन है बहुत ही बढ़िया। The ratio of alcohol and water in 85 kg of adulterated alcohol is 27/7। Same question जैसे मैंने कराया था मैं वैसे ही कराता हूँ, मेरा तरीका थोड़ा सा इसी तरीके का है। क्या है अल्कोहल और वाटर का? तो अल्कोहल कितनी है? 27 बाय, इन्हें प्लस करो, 27 + 7 कितना होता है? 34, यानी इतना हिस्सा अल्कोहल का है और वाटर का हिस्सा कितना है? 7/34 ऑफ what total. Total कितना है? 85।
कितना है 85। तो इसमें अल्कोहल कितना है 30, 17 2 जा 17 5 जा, ये भी 17 2 जा 17 5 जा, तो ये क्या हो जाएगा 27 इंटू 5 बाई 2। अभी और नहीं सॉल्व करेंगे क्योंकि बेकार में अंत में काम आता है ना, 7 इंटू 5 बाई 2। तो इतना अमाउंट है वाटर, इतना अमाउंट है अल्कोहल। ये आप एग्जैक्ट अमाउंट भी निकाल सकते हो प्रॉपर पूरा सॉल्व करके इंटू करके डिवाइड दे दोगे तो, बट अभी मैं क्यों नहीं निकाल रहा हूँ आपको बताता हूँ। क्या बोल रहा है, the amount water which must be added to make the ratio 3:1। पहले रेशियो क्या था, अल्कोहल अपॉन में क्या था वाटर, 7 है ना। इसमें मैं क्या जोड़ूं तो ये रेशियो 3:1 बन जाए। सब समझ गए? मैंने क्वेश्चन बताते बताते आंसर बता दिया कि देखो इसमें मैं अगर x मान लेता हूं कि मैंने जोड़ा तो रेशियो बन जाएगा 3:1। इक्वेशन तैयार हो गई। अब कर लेते हैं सॉल्व, कुछ नहीं करना है, क्रॉस मल्टीप्लाई से करते हैं। तो इसे लिख सकते हैं 27 इंटू 5 बाई 2। नीचे पहले एलसीएम ले लो, ठीक है, पहले पूरा। ओहो ये तो मुझसे पेंटा में बड़ी गलती होती है भैया। चलो इसके नीचे आप क्या कर लो, पहले सबसे पहले तो एलसीएम ले लो, क्या हो जाएगा 7 इंटू 5 प्लस 2x upon 2। अब इस 2 से ये 2 कट गया, इधर 3:1 ही है। अब क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो इसको इससे, इसको इससे, तो क्या हो जाएगा 27 into 5 is equal to 735 होता है, 35, 35 प्लस 2x है ना, ये दिया हुआ है, समझ गए, इंटू what 3। इसको कर लोगे सॉल्व तो क्या हो जाएगा 27 into 5 is equals to 35 को आप 3 से इंटू करो, इससे अच्छा उसको यहाँ भेज दो, यहाँ भेज दो इस तरफ, तो वो नीचे आ जाएगा 35 प्लस 2x, तो 3 9 या 27। इसको मैं यहाँ सॉल्व कर लेता हूँ, ये हो जाएगा 9 into 5 is equal to 35 plus 2x, तो क्या हो जाएगा 45, इसको इधर ले आओ, minus 35 is equal to 2x, तो 10 is equals to 2x, तो x is equals to 5। X की वैल्यू आ गई 5 किलो। सॉल्व थोड़ा लंबा करना पड़ा, बाकी क्वेश्चन मुश्किल नहीं था। बाकी मैं आपको समझाते हुए रुक रुक के कर रहा हूँ, प्लस मैं पेंटैप से लिख रहा हूँ, आपने नोटबुक में लिखना है, तो सॉल्व थोड़ा लंबा हो सकता है इस तरीके से। ये आसान तरीका होता है बच्चों, पहले निकाल लो एल्कोहल कितनी है। अब किसी को ये मुश्किल लग रहा हो भाई आपने इसे इतना बड़ा क्यों छोड़ दिया, तो आप इसे इंटू करके लिख लेना, 7 5 35 होता है, 35 बाई 2 लिख लेना, प्रॉपर लिख लेना। इसको इंटू करना, 27 इंटू 5 करोगे तो 135 आएगा, ये लिख लेना प्रॉपर, ठीक है। ऐसे भी कर सकते हो, किसी को दिक्कत हो तो ऐसे कर लेना। देखो मैं दिखाता हूँ, 135 बाई 2 अपॉन 35 बाई 2, plus x is equals to 3:1। ऐसे भी सॉल्व कर सकते हो, आसान तरीके से हो जाएगा। मैंने खोल के इसे रखा ताकि बाद में काटने में आसानी हो। Next question, the income of x and y are in the ratio of 3:2। जो इनकम है x और y की वो है 3:2 के रेशियो में, ठीक है। यहाँ मैं लिख देता हूँ कि उनकी जो इनकम है मान लो वो है 3x और 2x, x की इनकम इतनी है, y की इनकम इतनी है, और उनका एक्सपेंडिचर है 5:3। तो मान लो एक्सपेंडिचर इसका 5y है और इसका 3y है। बोल रहा है दोनों ही लोग 1000 रुपए सेव करते हैं। सबको पता है जब इनकम में से एक्सपेंडिचर माइनस करते हैं तभी निकल के आती है सेविंग। सबको पता नहीं ये चीज कि आपने जो कमाया उसमें जो अपना खर्चा माइनस करते हो तो सेविंग करोगे ना। तो इसका मतलब दो इक्वेशन क्या निकल के आई, 3x minus 5y is equal to 1000 और 2x minus 3y is equal to 1000। ये निकल के आई बच्चों, सबको समझ में आया? सबको समझ में आया ना? बस अब इन दोनों को सॉल्व कर लो, एलिमिनेट कर लो। एलिमिनेट कैसे करते हैं, इसको भी इंटू कर लो, किससे करोगे, 2 से, इसको इंटू कर लो 3 से, ताकि हम इन दोनों को बराबर कर सकें। तो ये ऊपर वाली क्या हो जाएगी, 6x minus 10y is equal to 2000। ये हो जाएगी 6x minus 9y is equal to 3000। सबको नेगेटिव में डाल दो, ये पॉजिटिव हो जाएगा, ये नेगेटिव हो जाएगा, ये कट गया, ये क्या बचा, माइनस y is equals to क्या, माइनस का 1000। तो y की वैल्यू क्या आई, 1000। मतलब आपको निकालना क्या है, इनकम निकालनी है। तो पहले तो आपको इस रेशियो यहाँ डाल दो, किसी भी जगह प्लॉट कर सकते हो, इधर इधर प्लॉट कर दो, तो क्या हो जाएगा, 2x minus 3 into 1000 is equals to 1000। तो क्या हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, 2x minus 3000 is equals to 1000। तो 2x क्या हो जाएगा, 4000। तो x की वैल्यू क्या हो जाएगी, 2000। अब ये क्या निकला है, x निकला है। आपको निकालना क्या है, किसकी इनकम निकालनी है, इनकम ऑफ x निकालनी है। इनकम ऑफ x का रेशियो क्या है, 3x। तो क्या हो जाएगा, 3 इंटू 2000, that is आपका 6000। तो वैल्यू निकल गई, समझ गए। ये क्वेश्चन अच्छा, मैंने कहा था ना कि एंड के जो क्वेश्चन है उनमें थोड़ा दम आ जाएगा, थोड़े से वो लंबे भी हो सकते हैं और ज़्यादा टाइम भी सॉल्व करने में लगेगा, बट अगर आपको आता होगा तो आप खटाखट कर लो। जैसे मुझे इसका क्वेश्चन पता है कि भाई इनकम से एक्सपेंडिचर माइनस करूंगा मेरा 1000 आएगा, दोनों बार मैं वही करूंगा, फटाफट मैं सॉल्व कर सकता हूँ। जिसको नहीं पता उसको लगेगा टाइम, ठीक है। चलते हैं आगे। The average age of 3 boys, easy question है, सुपर इजी क्वेश्चन, फटाफट से निपटाते हैं। क्या दिया हुआ है, the average age of 3 boys. Average कैसे निकलता है पहले तो मुझे ये बताओ। ऊपर लिखते हैं टोटल ऑब्जर्वेशंस, नीचे लिखते हैं क्या, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस।
अब बताओ क्या दिया हुआ है कि उनका एवरेज जो है वो 20 साल है, यानी एवरेज की वैल्यू दी हुई है 20 ईयर, और उनके एज का तो रेशियो क्या दिया 3:5:7। तो एक की उम्र 3x मान लूं, एक की उम्र 5x मान लूं, अगले की उम्र 7x मान लूं। किससे डिवाइड करेंगे, क्योंकि तीन लड़के हैं, 3 से डिवाइड करेंगे। इसकी वैल्यू है 20। सॉल्व करो क्या होगा, 15x by 3 is equal to 20। तो x की वैल्यू क्या आई, 20 into 3 by 15, 5 1 जा 5, 3 1 जा 3, 3 5 15, 5 1 जा 5, 5 4 जा, तो x की वैल्यू आ गई 4। किसकी उम्र निकालनी है, the age of the youngest boy. Youngest boy कौन है, 3x वाला यंगेस्ट है, 12 साल, 12 ईयर्स। सबको समझ में आ गया? सबको समझ में आया? मुश्किल कुछ भी नहीं है, बस थोड़ा सा जनरल ऑब्जर्वेशन का दिमाग आपका चलते रहना चाहिए, तभी आपसे क्वेश्चन हो पाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। खत्म कहानी, जितने भी क्वेश्चन थे मुश्किल वाले, आसान वाले, इंपॉर्टेंट वाले, सब हमने कर लिए हैं कवर। आज की वीडियो कोई बहुत लंबी नहीं है, इजी इजी क्वेश्चन ज्यादा है, मुश्किल वाले 4-5 ही हैं, 2-3 बार देख के अच्छे से कर लीजिएगा। ध्यान रखना बच्चों, आपकी अगली वीडियो परसेंटेज की होने वाली है। इसमें क्वेश्चन बहुत तरह के आते हैं और बच्चे 90% सवाल परसेंटेज गलत करते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर होता है परसेंटेज, और एक होता है टाइम एंड डिस्टेंस, एक होता है टाइम एंड वर्क। ये चैप्टर भी आने वाले हैं, तो इनको मिस मत करना, ध्यान रखना, ये इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं, सब आपके पेपर में आने वाले हैं। तो मेरी क्वांट्स की सीरीज फॉलो करते रहिए, प्लेलिस्ट सेक्शन में पूरी सीरीज मिलेगी। इससे पहले के 2-3 चैप्टर अगर आपने नहीं देखे तो वो भी जाके कर लीजिए। सीयूईटी के टाइम पे मिक्स क्वेश्चन जब मैं कराऊंगा उसमें ये बहुत कम आएंगे, वरना वो समझ ही नहीं आएंगे। क्वांट्स के लिए रोते रह जाओगे, 25 से 30 नंबर अपने गवा के आओगे आराम से, और इतने नंबर में तो सीयूईटी में सीट छूट जाती है भैया, है ना। तो आज की वीडियो हमारी यहीं पे खत्म हो गया, ratio and proportion खत्म हो गया। वीडियो अच्छी लगी हो पूरी एंड तक देखी तो लाइक जरूर करना, वीडियो को लाइक जरूर करना। अगर आप लोग लाइक नहीं करते हो मेरी वीडियो लोगों तक पहुंचती नहीं है, व्यू बड़े कम आते हैं। तो लाइक कीजिए वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबा दीजिएगा, और सारे दोस्तों से वीडियो को शेयर करना कि हाँ आ जाओ भैया पढ़ा रहे हैं। ओके गाइस, मिलते हैं अगली वीडियो में। आज इंग्लिश की एक वीडियो भी और आएगी, हो सकता है मोस्ट प्रोबेबली आ जाए रात तक ही, उसको भी देख लीजिएगा और पूरी सीरीज से जुड़े रहिएगा। Okay guys, all the best.